सो हेलो दोस्तों, आज वीडियो में आपका वेलकम है। आज हम करेंगे हमारे क्लास 10th science के चैप्टर नंबर 8 की एक्टिविटी 8.5। सो जैसा कि हमारे इस चैप्टर का नेम है how do organism reproduce, so इस नाम के अकॉर्डिंग हम जो हमारी प्रीवियस एक्टिविटीज हैं 8.1 से लेकर 8.4 तक सभी में जो है डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के REPRODUCTION मेथड के बारे में पढ़ चुके हैं। आज की जो हमारी एक्टिविटी 8.5 है, इसमें हम एक और REPRODUCTION मेथड के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। सो इस REPRODUCTION मेथड को समझने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें एक पोटैटो को लेना है और उसकी सरफेस को ऑब्जर्व करना है। सो जब आप उस पोटैटो की सरफेस को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको कई जगह पर तो जो है नोच और बड्स ये जो है वो दिखाई देंगे। कुछ इस तरीके से कई जगह पर पोटैटो की सरफेस पर आपको उभरे हुए बड्स दिखाई देंगे और कई जगह पर जो है आपको आईज या नोच की फॉर्म में जो है सरफेस पे जो है कुछ निशान या मार्क हम कह सकते हैं वो आपको दिखाई देंगे। सो हमें क्या करना है, हमें पोटैटो को स्मॉल पीसेस में कट करना है, कुछ इस तरीके से कि कुछ पीसेस में तो जो है नोच और बड हो और कुछ पीसेस में ना हो। और उसके बाद क्या करना है, हमें एक ट्रे लेनी है, ट्रे पे जो है कॉटन को स्प्रेड करना है और उसको जो है गीला कर देना है। गीला करने के बाद हम हमारे इन टोमेटो, ओ माफ कीजिएगा, पोटैटो के पीसेस को जो है इस कॉटन पर जो है प्लेस कर देंगे और ये नोट करेंगे कि किन पीसेस में जो है बड्स और नोच जो है वो प्रेजेंट है। और उसके बाद हमें कुछ दिनों तक जो है पोटैटो में आने वाले चेंजेस को जो है ऑब्जर्व करना है और नोट करना है। सो देखिए क्या होगा, कुछ दिनों बाद जो पीसेस पोटैटो के वो पीसेस जिसमें बड्स थे वहां पर जो है आपको कुछ डेवलपमेंट जो है वो दिखाई देगी और कुछ दिनों बाद वहां पर जो है ग्रीन कलर के फ्रेश शूट्स जो है वो राइज होने लगेंगे। और जहां पे जो है आइस थी वहां से आपको रूट्स की डेवलपमेंट जो है वो देखने को मिलेगी। और ऐसे पोटैटो के पीस जहां पर जो है बर्ड्स और आइस नहीं थी वहां पर आपको जो है कोई भी ग्रोथ या डेवलपमेंट देखने को नहीं मिलेगी। सो इसके अकॉर्डिंग हम क्या कह सकते हैं कि पोटैटो के किन पीसेस में जो है ग्रीन रंग की शूट्स या फिर जो है रूट्स वो डेवलप हुई। सो देखिए पोटैटो के ऐसे पीसेस जिनमें बर्ड्स थे वहां पे हमें जो है शूट्स देखने को मिली और जहां पे जो है आईज या हम कहें कि जो है नोच थी वहां पर हमें जो है रूट्स देखने को मिली। सो ऐसा क्यों हुआ? देखिए क्या है, पोटैटो या फिर कई तरीके के प्लांट्स जो हैं वो उनके पार्ट्स जैसे कि रूट्स हो गई, स्टेम हो गई, लीव्स हो गई या फ्रूट्स हो गए, वो डेवलप करते हैं, ग्रो करते हैं और नए प्लांट्स को जो है प्रोड्यूस करते हैं अप्रोप्रिएट कंडीशंस मिलने पर। और इस मेथड के जो REPRODUCTION का मेथड है उसे हम वेजिटेटिव प्रोपेगेशन कहते हैं। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में क्या होता है, प्लांट्स के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स, प्लांट्स के हम जो है फ्रूट्स, रूट्स, स्टेम, लीव्स, माफ कीजिएगा फ्रूट्स नहीं आएगा, रूट्स, स्टेम और लीव्स, प्लांट्स के जो ये पार्ट्स हैं, ये पार्ट्स जो है एक बिल्कुल नए प्लांट्स को जो है डेवलप करते हैं, नए प्लांट्स के प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं और इस तरीके से जो REPRODUCTION होता है उसे हम वेजिटेटिव REPRODUCTION कहते हैं। और जो हमारा पोटैटो है, पोटैटो भी वेजिटेटिव REPRODUCTION मेथड का ही यूज करता है। इसमें क्या होता है, जो ये पोटैटो का पीस है, इसमें जो बड्स होती हैं वहां से प्लांट की जो है स्टेम ग्रो करती है और एक नया प्लांट जो है वो डेवलप होता है। और उसी तरीके से जो ये आईज होती हैं, इन आईज से जो है रूट्स की डेवलपमेंट होती है। और ये जो कॉटन को हमने वेट किया था, गीला किया था, ये प्लांट जो पोटैटो है उसको सूटेबल कंडीशन प्रोवाइड कराता है ताकि जो पोटैटो है वो अच्छे से ग्रो कर सके और हमें जो डेवलपमेंट है वो इजीली हम देख सके। सो आई थिंक आपको जो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन का मेथड है REPRODUCTION का, वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।